एक 24 वरसी युवक जिला प्राशाशन गाजियाबाद के द्वारा अपातकालीन पास पर 26 तारीक को सीतामरी पहुचा था सीतामरी कोडलिया बॉर्डर पे हमारा चेक कोस्ट वहाँ उसकी जांच की गई और वो एसिम्टोमेटिक था परंतु एतियातन तुरंत उसे क्वारंटाइन सेंटर भीजा गया क्वारंटाइन सेंटर में उसका सेंपल टेस्टिंग के लिए 26 तारीक को हमारा भीजा गया टेस्टिंग सेंटर और वहाँ से आज रिपोर्ट प्राफ्ट हुआ है जिसमें वो व्यक्ति पॉजिटिव है यहाँ घबराने के आवश्यक्ता नहीं है उस व्यक्ति को तुरंत आईसोलेट कर दिया गया है एवं उसके साथ जुड़ेवे सभी व्यक्ति की कॉंटाक लिस्टिंग की जा रही है जहां इस सेंटर पे वो था उसके इर्दगीर 3 किलोमीटर डेडियस को कंटेन्मेंट जोन भुसित करके सीलिंग की कारवाई की जा रही है मेरी सभी लोगों से अपील है कि इस प्रस्थिती में सितामरी वासी घबराएं नहीं बस सतर्ग रहें अगर कोई भी व्यक्ति आपके आसपास बहार से आता है तो उसे कितुरं जानकारी दे और अगर कोई भी वेक्ति हो जिसे किसी भी तरह का लक्षन यदि उसमें प्राप्त होता है तो उसकी भी जानकारी जिला प्रास्वाशन को दे सजग और सतर करेके हम सिता मढ़ी को बचा सकेंगे एवं कोरोना के खिलाफ लड़ाई एक साथ अच्छे तरीके से लड़ पाएंगे